Hello friends, income tax के केसेस की सीरीज में आज जो केस हम लोग डिस्कस करेंगे उस केस का नाम है assistant commissioner of income tax versus Atul Kumar Gupta, Rajiv Gupta. ये केस 103 ITR tribunal page number 13 पर रिपोर्ट हुआ। मैटर Delhi ITAT ने डिसाइड किया और इस केस का जजमेंट 17 फरवरी 2023 को आया। जैसा कि हम जानते हैं कि जब कभी भी किसी Assessee के यहां सर्च होती है तो सर्च के दौरान कुछ ना कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स Assessee के यहां मिलते हैं जो कि उसकी असेसमेंट के लिए डिपार्टमेंट के द्वारा इस्तेमाल किए जाते हैं। जो मेन कंसेप्ट है सर्च के अंदर असेसमेंट करने का वो ये है कि यदि आपको सर्च के दौरान कोई ऐसा मटेरियल मिला है जो कि इस चीज के लिए ट्रिगर करता है कि Assessee ने अपनी इनकम को पूरी तरीके से डिस्क्लोज नहीं किया, तभी उसी मटेरियल को इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल कहा जा सकता है। या दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि हर कोई ऐसी चीज जो कि Assessee के यहां मिला वो इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल नहीं है। सपोज करो Assessee ने अपनी बुक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट्स दिखाई हुई हैं और उस इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड रजिस्ट्री मिलती है या कोई एग्रीमेंट टू सेल मिलता है, तो वो इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल नहीं है और उसके बेसिस पर आप जो Assessee पहले अपनी बुक्स में दिखा चुका है वो आप एडिशन नहीं करेंगे। दूसरा कंसेप्ट ये है कि इसी इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल के बेसिस पर आप Assessee का एडिशन करेंगे। यदि किसी के यहां सर्च हुई और उसके पास किसी और Assessee के डॉक्यूमेंट्स मिले तो जो दूसरा Assessee है उसकी असेसमेंट Section 153C में होगी, ये कंसेप्ट है। और जिसके यहां सर्च हुई उसकी असेसमेंट Section 153A के अंदर होगी। एक और कंसेप्ट ये है कि जिस Assessee के यहां सर्च हुई और उसके यहां जो डॉक्यूमेंट्स मिले तो प्रिजम्पशन ये है कि ये डॉक्यूमेंट्स उस Assessee के हैं। आप इस प्रिजम्पशन को इसलिए इस्तेमाल नहीं कर सकते कि आप ये मान लें कि ये डॉक्यूमेंट्स किसी और Assessee के हैं, और यदि आप ये मानते हैं कि यदि ये डॉक्यूमेंट्स किसी और Assessee के हैं तो दूसरे Assessee की असेसमेंट आप Section 153C में करेंगे सेटिस्फैक्शन रिकॉर्ड करके, ना कि 153A में करेंगे। ऐसा ही कुछ इस केस में हुआ। यहां पे Assessee के यहां सर्च हुई और किसी और Assessee के यहां सर्च हुई, मल्टीपल सर्चेज हुई, लेकिन जो Assessee की असेसमेंट की गई Section 153A में उसके अंदर कुछ ऐसे एडिशंस किए गए, ऐसे डॉक्यूमेंट्स के बिहाफ पर एडिशन किए गए जो किसी और Assessee के यहां मिले थे। तो Assessee का यह कहना था कि जो डॉक्यूमेंट्स किसी और Assessee के मिले, आप ये प्रेज्यूम नहीं कर सकते कि वो डॉक्यूमेंट्स मेरे हैं, और यदि आप ये अज्यूम करते हैं कि ये डॉक्यूमेंट्स मेरे हैं तो आप मेरी Section 153A में असेसमेंट नहीं कर सकते, Section 153C में कर सकते हैं। तो जब ये मैटर ITAT तक गया तो ITAT ने Assessee की बात मानी और ये कहा कि जो डॉक्यूमेंट्स किसी और Assessee की सर्च में मिले हैं उसके बिहाफ पर यदि आप दूसरे Assessee की असेसमेंट करना चाहते हैं तो आप Section 153A का इस्तेमाल नहीं करेंगे, Section 153C का करेंगे। इस केस के अंदर उसकी असेसमेंट Section 153A में की गई जो कि जुरिस्डिक्शनली वैलिड नहीं थी। सेकंड, इस केस में मैटर यह था कि जब Assessee के यहां सर्च हुई तो कई बार सर्च होने के बाद पोस्ट सर्च इंक्वायरी की जाती है, Assessee को बुलाया जाता है 131 का नोटिस देकर के और उससे इंफॉर्मेशन इकट्ठी की जाती है। इसके अलावा Assessee की कुछ क्रेडिट कार्ड की पेमेंट्स को लेकर के एडिशन की गई। ये क्रेडिट कार्ड की पेमेंट्स की जो डिटेल थी वो सर्च में नहीं मिली थी Assessee के, बल्कि ये Assessee की एनुअल इंफॉर्मेशन रिटर्न में आ रही थी और उसकी एडिशन जो है वो Assessee की असेसमेंट में कर दी गई। Assessee का ये कहना था कि जो क्रेडिट कार्ड की आपने मेरी असेसमेंट की है, एडिशन की है, ये इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल के बिहाफ पे नहीं की, ये मेरी एनुअल इंफॉर्मेशन रिटर्न के अंदर आ रही थी, तो इसलिए सर्च के केस में आप उस बेसिस पर, एनुअल इंफॉर्मेशन रिटर्न के बेसिस पर आप मेरी एडिशन नहीं कर सकते। यदि आपको उस बेसिस पर मेरी एडिशन करनी है तो आप Section 148 में मेरा केस खोलिए। तो फ्रेंड्स, इस पूरे केस का जो वीडियो बनाने का लॉजिक है वो ये है कि कानून के अंदर जो प्रक्रिया है वही प्रक्रिया मानी जाएगी। जो एडिशन Section 148 में होनी है वो 148 में की जाएगी, जो 153C में होनी है वो 153C में की जाएगी। वीडियो के अंत में एक बार फिर मैं केस का नाम रिपीट कर रहा हूं। केस का नाम है Assistant Commissioner of Income Tax versus Atul Kumar Gupta, Rajiv Gupta, और ये केस 103 ITR tribunal page number 13 पर रिपोर्ट हुआ और इस केस का जजमेंट 17 फरवरी 2023 को आया।